राइगड में हर वर्ष की भाती इस वर्ष भी राइगड आयुर्वेद जिलाची की साले में आज आयुश मेले कायोजन किया गया इसमें डॉक्टरों द्वारा एक केम्प लगाकर मरीजों का इलाज किया गया डॉक्टरों की इस कारिक्रम में सेख़डों मरीजा कर अपना इलाज कराया दरसल आयुर्वेद पद्धती जो की हमारी भारती पद्धती है चाशन द्वारा भी अपनी राश्ट्री द्वारा आयुर्वेद पद्धती जिसे पुरत विश्व में सभी अपना रहे हैं तथा जटिल से जटिल रोगों का इलाज आयुर्वेद पद्धती से करा रहे हैं कियोकि ऐर्वेद में जटेल से जटेल रोगों का इलाज संबभ है तता इसका कोई नकरात्मा प्रभाव नहीं होता इसी तर्ज मेह राइकर जिल्ये के ऐर्वेद चीकष साले में एक ऐसा मेले कायो जनकर लोगों को भी तथा आयर्वेट द्वारा सभी लोगों का इलाज सम्भव है। यह बात आम लोग नहीं जान पातें इसी कारण लोगों को जागरू करने के लिए तथा आयर्वेट पद्दित से जुड़े रहने तथा ज्यादा से ज़्यादा आयर्वेट पद्दिती को अपनाने हैं तब भी डॉक्टरों द्वारा केंप लगा कर लोगों की इलास तथा उन्हें जरूरी जानकारी प्रदान की जा रही है जिसे उनको लाब होगा यही आयुश मेले का उद्धेश है कि यह सुदूर लोगों तक व्रामीन लोगों तक यह चिकित्सा के लाब लोगों के लिए कि अरिवेद जो पद्धती है और भारत के लोग अभी एलोपैथिक जादा यूज़ करते हैं उस पर क्या कुछ कहना चाहेंगे कि हम ज्स जगह जन्मे हैं भारत है बढ़े बड़े मुह जया करता पदा ल में वहां की मिटी वहां का जलबाईू बहां का जलबा युझन है वहां की सफरें हमारे लिए ज्यादा जीता है अ ही चाइना का अपना तेरेपी शों से अन्य जिसा कि पधधिया अन्य देश को नहीं ही आगे बढ़ने में बहुत समय लग रहा है इसी के परीपेटें बार वारा शांत बारा इस तरह का इव जिस्ता की लोग तक जिया राइगर से रंजित चोहान की रिपोर्ट